नमस्कार दोस्तों, मेरे इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आप सबको नए वर्ष की ढेरों शुभकामनाएं और हिंदू नववर्ष जो makar sankranti से शुरू होता है, तो उस नए वर्ष के लिए भी आप सभी को ढेरों सारी शुभकामनाएं। जैसे कि आप जानते हैं कि इस बार makar sankranti 14 january को आ रही है और जैसे जैसे यह त्यौहार नज़दीक आता जाएगा, आप देखते हैं कि पतंगबाज़ों के कारनामे बढ़ जाते हैं, पतंगबाज़ों के कारनामे बढ़ जाते हैं और वह जो मांझा इस्तेमाल करते हैं वह इलीगल मांझा इस्तेमाल करते हैं। वो मांझा है नायलॉन मांझा, ये चीनी मेड मांझा है। चीन ने ये खुराफात की है ऐसे मांझा इंडिया में लॉन्च करके। ये मांझा इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, जहाँ जहाँ पतंगबाज होते हैं वह सभी जगह पे उड़ाया जाता है। और इस मांझा की वजह से, मांझा मांझा समझता है ना, मांझा यानी जो धागा जो पतंग की चक्री में आ, होता है, तो वह जो मांझा है इसकी वजह से बहुत सारे लोगों की जान जाती है। तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि ये जो जान जा रही है लोगों की, वह हम जाने कैसे बचा सकते हैं, इसके ऊपर हम इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं होगा, मैं आप सबको दरखास्त करूंगा ये वीडियो अंत तक देखिए कि इसमें मैं आपको एक आइडिया बताने वाला हूँ जिससे आपकी जान बच सकती है। ओके, तो शुरू करता हूँ कि ये जो नायलॉन मांझा है, इसकी जो धार है वो बहुत ख़तरनाक होती है। इससे लोगों के गले कटते हैं, लोग मरते हैं, बहुत जन मरते हैं, हर साल मरते हैं। आप किताब, आप कोई भी न्यूज़पेपर उठा के देखिए, उसमें आपको यह खबरें सुनने को मिलती है। और ये गर्दनें कटने का सिलसिला ऐसा नहीं कि ये 14 january के आसपास शुरू होता है, ये पहले ही शुरू हो जाता है। ये दिसंबर के आ, आ, जो सेकंड हाफ है दिसंबर का, 15-16 दिसंबर से ये कारनामे शुरू हो जाते हैं पतंगबाजों के। हाईवे पे से जाती है गाड़ी, खास करके जो टू व्हीलर वाले, टू व्हीलर और साइकिल वाले, और अचानक कहीं से मांझा आ जाता है, गर्दन पे आ जाता है, कट जाता है। आपका लक अच्छा हो तो आप बच सकते हैं, लक ख़राब हो तो जान गंवा सकते हैं और बहुत सारे लोगों ने जान गंवाई है। इसमें एक बुरी चीज़ ऐसी होती है कि हेलमेट की आपको मालूम है, हेलमेट मैंडेटरी है, हेलमेट पहनते हैं लोग, लेकिन हेलमेट के वजह से ही वो जो मांझा है यहाँ पे अटक जाता है, वो आगे जा नहीं पाता। और यहाँ पे अटक गया, गाड़ी को आपने ब्रेक लगाया, आपको समझ में आ गया तो अच्छी बात है, तो आप बच भी सकते हैं या फिर कम हानि आपको हो सकती है, लेकिन नहीं होता है। बहुत सारे लोगों का दुर्दैवी मृत्यु हुआ, गला कट जाता है, आदमी उधर ही गिर जाता है रास्ते पर से। पीछे से अगर गाड़ी आ रही हो, एक्सप्रेस हाईवे पर होता है ऐसा, क्योंकि एक्सप्रेस हाईवे के दोनों तरफ कॉलोनीज होती है, दोनों तरफ थोड़ी दूर दोनों तरफ से बस्तियाँ होती है, वहाँ पर गच्ची पर से लोग पतंग उड़ाते हैं, तो उनके मांझे कट कट के, पतंगे भी कट कट के वहाँ पर ही आती है। तो इन दिनों में खास कर बचना चाहिए सब टू व्हीलर वालों ने और साइकिल वालों ने। साइकिल वालों का ठीक है, हेलमेट नहीं होता है तो और उनकी नज़र पैनी होती है तो फटकर ऐसे मांझा पकड़ सकते हैं, या फिर गले पर मांझा आ भी गया तो हाथ से पकड़ कर बाजू कर सकते हैं, ऐसा कुछ कर सकते हैं। लेकिन टू व्हीलर वालों के बहुत हाल होते हैं, और टू व्हीलर वाले में जो पीछे बैठता है उसके भी हाल हो सकते हैं। तो इसमें मैं आपको एक आइडिया बताता हूँ कि इसमें पहली बात तो आप सरकार पर दबाव डालिए कि यह जो नायलॉन मांझे है और जितने जितने धारदार मांझे हैं जिसको कांच लगी होती है, जिससे जान का खतरा है, तो उस पर पाबंदी लाओ, पूरी तरह से पाबंदी लाओ। ये पाबंदी तो कागज़ पर होती ही होती है, हर साल पढ़ने को मिलता है कि ये पाबंदी सरकार ने ज़ोरों शोरों से लागू की है और छापेमारी भी करती है पुलिस, जगह जगह पर छापेमारी करती है। जहाँ जहाँ पे जो मांझा बेचते हैं, पतंग बेचते हैं, उन लोगों को पकड़ते हैं, उनको दंड करते हैं, पनिशमेंट करते हैं। फिर भी चोरी छिपे चोरी छिपे यह मांझा लड़कों को हाथ आ ही जाता है और जो हानि होनी होती है। इससे सिर्फ इंसानों की ही नहीं हानि होती है, बहुत सारे जो पंछी है आसमान में उनकी भी अपरिमित हानि हो जाती है, उनके पंख कट जाते हैं, आसमान के आसमान में ही उनके पंख कट जाते हैं, वो नीचे गिर जाते हैं और मर जाते हैं। हर साल होता है। तो इन सब की जान आप बचा सकते हैं। पहली बात, पहला उपाय मैं बता रहा हूँ, इस मांझे पर असल बंदी लाओ, ओके, ये इम्पोर्ट ही नहीं करना, ऐसा कुछ कायदा करो, ओके। और दूसरा जो मार्ग है कि यह जो महीने है दिसंबर का सेकंड हाफ और पूरा जनवरी महीना, अगर संक्रांत जो होती है 14 या 15 जनवरी को होती है, लेकिन ये पतंगबाजी का सिलसिला महीना भर चलते रहता है। तो इन दिनों में आप टू व्हीलर्स और साइकिल्स बहुत सावधानी से चलाइए, क्योंकि आपको पता नहीं कहाँ से भी मांझा आ जाए। मेरे साथ भी ये हुआ, इसलिए मैं आपको पता चला बाल बाल बच गया। तब मेरी गाड़ी का स्पीड बहुत कम था और वो यहाँ यहाँ लगा तो मांझा, तो मैंने वो पकड़ा मांझा, तो गाली दी किसके भैंचोद मादरचोद। ये झोपड़पट्टी के लड़के भी हो, होते हैं इसमें खास करके, नहीं करना चाहिए ऐसा। और उनके जो पेरेंट्स है उन्होंने भी ध्यान देना चाहिए कि उनके बच्चे कर क्या रहे हैं आखिर। रास्ते पर मांझा आ रहा है तो ये तो बात मैं एक्सप्रेस है कि जो रास्ता है, आम रास्ता जहाँ पर से लोग जाते हैं, वहाँ से भी कहाँ से भी वो मांझा आ सकता है और आपको अपरिमित हानि कर सकता है, और होता है ऐसा। तो इस पर बचने के लिए आ, मैंने आपको कहा है कि आपके पुलिस प्रशासन की आप मदद लीजिए और ये जो मांझा है वो ज़ब्त करिए। आपका कोई बच्चा हो जो ये मांझा इस्तेमाल कर रहा हो तो उसको भी बता दीजिए कि ये प्राणघातक है, और इससे आपको छोड़ना पड़ेगा। और जो सादा मांझा है उससे पतंग, हम पतंगबाजी का कहाँ विरोध कर रहे हैं, पतंग उड़ाओ, खूब पतंग उड़ाओ, कोई हर्ज नहीं, एक मज़ा आता है पतंग उड़ाने में। और लड़कों के व्यक्तित्व का भी विकास होता है, मानसिक विकास भी होता है पतंगबाजी से, बहुत बढ़िया चीज़ है। लेकिन मांझा जो है नायलॉन मांझा, उसके ऊपर पाबंदी लाओ। और मैंने जो दूसरा उपाय बताया कि आप चौकन्ने रहिए ये डेढ़ महीने, दिसंबर का सेकंड हाफ और पूरा जनवरी महीना, और कम स्पीड से गाड़ी चलाइए इस दिनों में, ओके। और 14 और 15 तारीख को तो बहुत कम स्पीड से गाड़ी चलाइए, क्योंकि यही दो दो दिन है जहाँ से यह मांझा आ सकता है और आपको हानि पहुँचा सकता है। हाँ, तो मैं आपको कह रहा था कि ये जो अंतिम उपाय है ये सबसे कारगर सिद्ध होने वाला है आपको बचाने के लिए। अगर आप साइकिल पर या मोटरसाइकिल पर प्रवास कर रहे हो इन दिनों, तो आपने एक प्रिकॉशंस बरतना चाहिए कि मफलर मालूम है, मफलर अभी मेरे पास दिखाने के लिए मफलर नहीं है, देखो ये ऐसा, देखो ऐसा, तो ये ऐसा आपके आ, गले को प्रोटेक्शन, या ऐसा अपने आ, गले को, गले पर पहनिए मफलर। फिलहाल तो ये टावल है, आपके पास नहीं मफलर होगा तो टावल ही सही, चलो। तो ये टावल, ये टावल जो है ऐसे पूरा एक प्रोटेक्शन, क्योंकि ठीक है आपका हाथ कट गया, हाथ को तो वो बच सकते, लेकिन गला कट गया तो आदमी मर सकता है। तो फिर सबसे महत्वपूर्ण है गला, तो आ, गले की सुरक्षा करनी है इस तरह से मफलर पहनो और ऐसे मफलर पहनकर ही आप प्रवास करो इन दिनों में। तो आप मांझा इधर आ भी गया तो आप बच सकते हैं, बचने के चांसेस बहुत ज़्यादा है, ठीक है। आ, दूसरी बात ऐसी कि आ, जिनको स्पाइनल कॉर्ड की तकलीफ़ होती है, आ, गर्दन की तकलीफ़ होती है, कोई बीमारी होती है, तो डॉक्टर लोग एक विशेष तरह का बेल्ट देते हैं गले में पहनने के लिए। वो अगर बेल्ट भी आपने पहन लिया तो भी कुछ प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि आखिर जान आपको अपनी बचानी है, तो वह बेल्ट पहन लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं, ओके। और मैं आपको एक बिज़नेस अपॉर्चुनिटी भी बताता हूँ कि अगर इस तरह का कोई डिवाइस या इस तरह का कोई बेल्ट अगर आप बनाए तो उसकी भी बिक्री इन जनवरी के महीने में बहुत ज़्यादा हो सकती है। तो यह भी एक बिज़नेस के एक ज़बरदस्त आइडिया मैंने आपको दी है, खूब कमाई इससे, क्योंकि सुरक्षा हर कोई चाहेगा इस मांझे से, मांझे से जो गर्दन कटती है इससे सुरक्षा हर कोई चाहेगा। और इसके ऊपर शायद मेरे ख्याल से किसने सोचा नहीं है, ये मैंने सोचा है, ये एक इनोवेटिव आइडिया मैंने आपको दी है, तो इसका अवलंब करिए। दूसरी बात, ये है कि पतंगबाज होते हैं तो पतंग उड़ाते वक्त बहुत बार हाथ कट जाता है, पैर कट जाता है, जहाँ जहाँ पे मंजा घिस जाता है वहाँ पे कट जाता है। तो इसके लिए भी आप सुरक्षा के लिए फुल स्लीव्स, फुल हैंड के शर्ट पहनिए इन दिनों पे। खास करके संक्रांति के दिन में आप फुल हैंड के शर्ट पहनिए, फुल पैंट पहनिए। अगर बाइक पर सवार होके जा रहे तो आप गलती से भी हाफ पैंट या ट्राउजर्स थ्री फोर्थ वगैरह ना पहने, फुल पहनिए, तो मांझा लग भी गया तो आपके कटने के चांसेस कम हो जाएंगे। ठीक है, तो ये आयडियाज़ मैंने आप इस वीडियो पर बताइए। ये वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट में बताइए। अगर आपके पास और भी कोई इनोवेटिव आइडिया हो तो प्लीज़ शेयर करिए, कमेंट में बताइए, उसके ऊपर भी हम वीडियो बनाएंगे। ये चैनल आप सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, दबा के शेयर करिए। इन दिनों में इस वीडियो की बहुत ज़रूरत है और आपके इस वीडियो शेयर करने से कई लोगों की जान बच सकती है। तो इतना कहकर मैं इस वीडियो को अभी विराम देता हूँ। अगले वीडियो में फिर से अवश्य मिलेंगे। तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।